Hello everyone, welcome you all to Chanakya IAS Academy. आज हम बात करने जा रहे हैं hakki pikki ट्राइब्स के बारे में, लेकिन उससे पहले हम देखेंगे कि ये hakki pikki ट्राइब्स न्यूज़ में क्यों हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि sudan में जो पावर स्ट्रगल के चलते वॉयलेंस हो रहा है, वहाँ पर हमारे भारत के कम से कम कुछ hakki pikki ट्राइब्स कम्युनिटी के लोग फंसे हुए हैं और अब सरकार से डिमांड कर रहे हैं उन्हें रेस्क्यू करने की। जैसा कि हम जानते हैं कि ट्राइब्स हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए हम जानेंगे कि hakki pikki ट्राइब्स की हिस्ट्री, उनके क्लैंस, उनकी लैंग्वेज और उनका स्टेटस क्या है इंडिया के अंदर। सबसे पहले हम sudan के कुछ क्राइसिस के बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं कि आखिर ये जो hakki pikki ट्राइब्स है वहाँ पे माइग्रेट कैसे हुए। 2021 में जो sudan है वहाँ पे सत्ता परिवर्तन होता है। वहाँ पे रैपिड सपोर्ट फोर्स के आर्मी चीफ और उनके डेप्यूटी ने पावर संभाली। लेकिन अब क्या हुआ है पिछले कुछ हफ्तों में कि जो आर्मी चीफ हैं और जो उनके डेप्यूटी हैं उन दोनों के बीच में ही पावर स्ट्रगल चल रही है, जिसके चलते वॉयलेंस sudan के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। किसी भी कंट्री में जब इस तरीके की स्थिति उत्पन्न होती है तो वहाँ पर महंगाई भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जब महंगाई बढ़ी तो लोगों को एलोपैथी मेडिसिन भी महंगी लगने लगी, इलाज करवाना भी महंगा पड़ने लगा। इस कारण से वहाँ के लोगों ने एक वैकल्पिक ट्रीटमेंट ढूंढना शुरू किया, एक ऑप्शनल ट्रीटमेंट एलोपैथी के अलावा। hakki pikki ट्राइब्स, इन लोगों के पास आयुर्वेदा और काफ़ी सारी हर्ब्स जैसी मेडिसिन की बहुत नॉलेज है। इन्होंने sudan में एक वॉइड देखा, एक अपॉर्चुनिटी देखी और ये वहाँ पे माइग्रेट कर गए और ये वहाँ जाकर बेसिकली आयुर्वेदिक दवाओं का कारोबार करते थे। इस कारण से जो hakki pikki ट्राइब्स हैं वो sudan पहुँचे। अब हम जानेंगे कि इनका इतिहास क्या है। देखिए, hakki pikki जो ट्राइब्स हैं उनका काफ़ी फैसिनेटिंग हिस्ट्री रही है। ये अपनी जो एंसेस्ट्रियल रिलेशंस हैं, यानी कि जो इनकी एंसेस्ट्री है, वो महाराणा प्रताप की जो वंशज रहे हैं उनसे आती है। यानी कि जो इनके वंशज रहे होंगे उन्होंने महाराणा प्रताप के साथ जो है मुगलों के विरुद्ध युद्ध भी लड़ा था। तो इस जो ट्राइब को क्षत्रिय और वॉरियर ट्राइबल कम्युनिटी के अंतर्गत भी देखा जाता है। लेकिन हम सबको पता है कि मुगलों से जो है हारने के बाद इन लोगों को फोर्स कर दिया गया कि ये इंडिया में उस एरिया को छोड़ के कहीं और माइग्रेट करें। जब मुगल थे उस समय इन लोगों को साउथ सबसे ज़्यादा सिक्योर और सेफ लगा, इस कारण से जो ये ट्राइब थी hakki pikki ये साउथ की तरफ माइग्रेट कर गई।
देखिए, hakki pikki tribe में अब कितने क्लैन होते हैं? चार क्लैन होते हैं hakki pikki tribe के अंतर्गत। जो पहला क्लैन होता है वो बेसिकली उसको कहा जाता है कि वो गुजराती है। ऐसा माना जाता है कि इस क्लैन के लोगों की ओरिजिन गुजरात रीजन में हुई है। ऐसा क्यों बोला जाता है? गुजरातियों जो ट्राइब्स हैं, जो क्लैन है, वो वर्गी बोली नामक जो है लैंग्वेज बोलते हैं। ये जो लैंग्वेज है ये सिमिलर है आपकी गुजराती लैंग्वेज से, तो इस कारण से इन ट्राइब्स को गुजरातिया कहा जाता है। दूसरी जो इनकी क्लैन है वो है कालीवाला। जो कालीवाला क्लैन है वो बेसिकली karnataka में रिसाइड करती है। अगर हम hakki pikki का मतलब देखें तो कन्नड़ में इसका मतलब होता है बर्ड कैचर्स। जो कालीवाला क्लैन के लोग हैं वो हंटिंग और बर्ड ट्रैपिंग में बहुत ही एक्सपर्ट होते हैं। जो तीसरी ट्राइब हमारी है वो है मेवारा ट्राइब। अब मेवारा ट्राइब जो है इनकी जो एक्सपर्टीज़ है वो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस और साथ ही साथ लैंड कल्टीवेशन में है। और जो हमारी लास्ट क्लैन है वो है पनवारा। पनवारा जो क्लैन के लोग हैं वो बेसिकली सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और इनकी जो एक्सपर्टीज़ है वो है मेडिसिन। इन्हें आयुर्वेदा और साथ ही साथ कई सारे मेडिसिनल प्लांट और हर्ब्स की बहुत जानकारी है। ये अपनी कम्युनिटी में बहुत क्रूशियल रोल प्ले करते हैं। कोविड नाइन्टीन के समय भी कहा गया कि जो hakki pikki ट्राइब्स के लोग हैं उनमें से कुछ ने कोविड नाइन्टीन के इन्फेक्शन को भी सर्वाइव कर लिया था। और इतना ही नहीं, karnataka के काफ़ी सारे शहरों में भी इनकी दवाएं बहुत ही ज़्यादा बिकती हैं, बहुत ही ज़्यादा वहाँ के लोग इनकी दवाओं पर विश्वास करते हैं। हमने अब देखे चारों क्लैन। अब हम बात करेंगे कि hakki pikki ट्राइब्स की मेन लैंग्वेजेस क्या हैं। देखिए, हमने देख लिया कि जो गुजरातियों हैं वो बोलते हैं वर्गी बोली। ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो चारों क्लैन हैं उसमें से तीन क्लैन की जो लैंग्वेज है वो बेसिकली सिमिलर है। वो तमिल, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम बोलते हैं। लेकिन जो एक क्लैन है उसकी जो लैंग्वेज है वर्गी बोली, जो उनका लैंग्वेज है वो गुजराती से सिमिलर है। तो इस कारण से वर्गी बोली बहुत डिस्टिंक्ट हो जाता है, इसके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, इसलिए हमें इसे याद भी रखना है। तो ये थी इनकी लैंग्वेजेस। अब हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जाननी है, वो ये है कि karnataka गवर्नमेंट ने इन्हें शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा दिया है। शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा किसी भी ट्राइब को क्यों दिया जाता है? देखिए, कोई भी ऐसी ट्राइब जिसके पास कोई यूनिक कल्चर हो या फिर कोई ऐसी ट्रेडिशनल नॉलेज हो जिसे हम प्रिजर्व कर सकें और साथ ही साथ इनकी कंडीशंस को, इनके वेलफेयर के लिए, इनके प्रमोशन के लिए और साथ ही साथ इनका लीगल प्रोटेक्शन हो सके, इसलिए किसी भी ट्राइब को शेड्यूल्ड ट्राइब के अंतर्गत रखा जाता है।
तो हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि जो hakki pikki tribe हैं वो karnataka के शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी के अंदर भी आती हैं और इस रीज़न से ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो हमने देखा hakki pikki tribe के बारे में। इस वीडियो में बस इतना ही। प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। And yes, don't forget to comment. Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.